हलो फ्रेंड्स वल्कम बाग टो माई चैनल होमेपथी के हैं मैं डॉक्टर जोती आज आपके साथ डिसकस करने जा रहे हूं एक यू बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कि शादी की शही उम्र क्या होती है जब बेबी हम बात स्टार्ट करते हैं कि जब बेबी एंब्रेवनिक स्टेज में ही होता है जब मदर के यूटरस में होता है उस टाइम पे ही डिसाइड हो जाता है कि हमारे जो रिप्रोड़क्टिव सिस्टम में जो ओवम बनना है ओवली में वह कितने ओवम बनना है तो हर म आधी मेंद्टली हम वही ऑव्म यूज करते है एक बाद क्या होता है कि पन्तर्व क्या हो न затी בाright एक बन howard कि रिलीज होता जाता है क्योंकि हमारे around इतने सारे stress factors हो सकते हैं, food वाले relative वाले factors हो सकते हैं, tension, stress, इस ताइब के ऐसे कुछ causative factors हो सकते हैं, जो इनकी quality को खराब करना शुरू कर देते हैं, या hormonals कुछ imbalance हो सकता है, जैसे कि lifestyle आज बहुत अच्छी नहीं है, कुछ ना कुछ stress रहता ही है, personal tension रहती है, या फिर कोई हो सकती है, chronic diseases हो गई है, या फिर irregular menses हो गया, hormonal imbalance हो गया, thyroid affected हो गया, तो यह सब cause आगे जाके infertility के हो सकते हैं, इसलिए जो age criteria दिया गया है, कि बहुत early ना करो, बट 30 के पहले ही शादी कर लो, जैसे कि जो आपका baby हो, वो healthy हो, और ovum की quality भी आपकी अच्छी ह तो जो ovum बनेगा, वो भी अच्छा बनेगा, ठीके, than other causes जैसे की infertility के हो सकते हैं, की PCOD हो गया, या thyroid related problem हो गया, या other कोई chronic diseases जैसे मैंने बुला आपको, तो वो या long time जुन की आप medicines चल रहे हैं, तो उनके वज़े से pregnancy effect ना हो, इसलिए age criteria है कि 30 के पहले, या आप अगर late marriage कर रहे हैं, तो उसमें सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है, कि आप late marriage करिए, लेकिन आप बेबी का plan जल्दी से जल्दी करने के कोशिश करिए, नहीं तो आपको infertility के बहुत सारे causes हो सकते हैं, infertility के chances बढ़ सकते हैं, so much for watching my video.